हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन आप देख सकते हैं बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं, तो इस सारे वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ज़रूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करना एंड एक और चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES, इस चैनल पर भी विजिट कर सकते हो। बहुत ही एक इंपॉर्टेंट वीडियो आ चुका है, लगभग 80,000 से भी ज़्यादा लोगों ने इस वीडियो को देखा है आज के दिन कि मार्केट जब भी गिरता है तो कौन से स्टॉक में पैसा लगाओ तो आपका पैसा डबल हो सकता है। इसके पीछे की जो टेक्निक है मैं बार बार बता रहा हूँ, वो टेक्निक मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताई जो कि एक पेड टेक्निक है, बट फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे सीखने को मिल जाएगा। वीडियो लंबा है, 17 मिनट का है, बट काम का वीडियो है। सो इसका भी लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड जैसे मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि यहाँ पे हम लोग कुछ पोर्टफोलियोज़ की बात करेंगे। देखिए, वीडियो के शुरुआत में ही कहता हूँ, मैं कोई रिकमेंडेशंस नहीं देता हूँ, बट कोई भी अगर आप खुद से PORTFOLIO मतलब मार्केट सीखना चाहते हो तो खुद से ही चीज़ों को आप लोगों ने करना पड़ेगा एंड उसमें बहुत सारी गलतियाँ भी हो सकती हैं एंड गलतियाँ से आपने भागना नहीं है, सीखना है एंड आगे आगे बढ़ते जाना है, इंप्रूव करते करते वही सक्सेस पाथ आपका रहने वाला है। सो यहाँ पे PORTFOLIO की बात करें तो आप लोगों को मैंने कहा था कि बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के PORTFOLIO होते हैं, mid cap, small cap, large cap, mix portfolio भी रहते हैं जिसमें ये सारी चीज़ें आ जाएगी, हाइब्रिड भी रहती है, मल्टी कैप भी रहते हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कुछ रिस्की PORTFOLIO भी रहते हैं, राइट। रिस्की मतलब वो ख़राब PORTFOLIO रहते हैं, बट आप वहाँ पे आपके रिटर्न 200-300% हो सकते हैं या फिर आपका कैपिटल भी 50% गायब हो सकता है। सो ऐसे भी कुछ PORTFOLIO रहते हैं। अगर आपको ऐसे टाइप के PORTFOLIO भी चाहिए तो ज़रूर मैं ऐसे मतलब आप नीचे कमेंट सेक्शन में सिर्फ येस भी लिख दोगे और अगर रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो मैं आपको ज़रूर ऐसे PORTFOLIO से रिलेटेड भी गाइडेंस दे दूंगा। सो, फिलहाल आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले तो no tension portfolio. No tension portfolio मतलब अ, ऐसा PORTFOLIO दोस्तों जहाँ पे हम लोग, अ, 10 से 12 स्टॉक्स की बात करने वाले हैं जो कि डेट फ्री रहेंगे, ठीक है। कर्जा ना होना नो डाउट एक बहुत ही अच्छा पार्ट रहता है। कर्जा होना मतलब कोई पाप वाली बात नहीं, बट कर्जा नहीं है तो नो डाउट आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट है कि आपके जब पीएनएल की बात करें प्रॉफिट में से वो ईएमआई कट नहीं होता है, आपको वो इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता है, प्रिंसिपल नहीं देना पड़ता है, कोई झंझट नहीं होता है, कोई एक्सटर्नल बर्डन नहीं है कि कब पैसा देंगे, राइट। तो एक टेंशन नहीं होता है। एंड सेकंड कि अगर आपका बिजनेस भी मोनोपोली है, मतलब यहाँ पे मैंने ड्यूअल कॉम्बिनेशन रखा है। देखिए मोनोपोली का अर्थ अलग-अलग हो सकता है। मोनोपोली मतलब ये नहीं कि सिर्फ, अ, अ, कोई दूसरा बिजनेस ही नहीं कर रहा है करके, आपकी बिजनेस की साइज़ या फिर आपके स्टॉक की भी मोनोपोली हो सकती है, उस टाइप में मैं बात कर रहा हूँ। सो ये जो स्टॉक्स है दोस्तों ये मोनोपोली भी है प्लस डेट फ्री भी है। एंड ये मैं कोई आज वीडियो नहीं बना रहा हूँ, जब मार्केट क्रैश भी होता 2020 में सेम वीडियो मैंने बनाया था एंड यही स्टॉक्स ने हम लोगों को 4-4 5-5 गुना रिटर्न्स भी दिए हैं। सो ये एक फ़ायदा हम लोगों को मिलता है। तो एक एक स्टॉक में बताने वाला हूँ, कुछ रिस्की स्टॉक भी है तो वो रिस्की स्टॉक को मैं ज़रूर आपको नोट करवा दूंगा। अगर आप रिस्क लेना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं तो आप चाहो तो उनको अवॉइड भी कर सकते हैं। शुरुआत करेंगे यहाँ पे जुबिलेंट फूड। आप सभी लोगों को पता है बहुत ही सुंदर स्टॉक है, सत्रह सौ पे भी मैंने इससे रिलेटेड फर्स्ट वीडियो यहाँ पे आप लोगों को बनाकर बताया था कि आप चाहो तो स्टडी कर सकते हैं, मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ। 1700 से आप देख सकते हो अभी लगभग 3700 के करीब देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बीच में तो 4700 के भी करीब गया था। इतना चलता है, ये अप्स एंड डाउन्स चलते रहते हैं। सो बहुत ही अच्छा स्टॉक है ये जुबिलेंट फूड। ये तो आपने डोमिनोज पिज़्ज़ा तो सुना होगा। अभी इसमें मोनोपोली क्या है दोस्तों, तो जैसे मैंने कहा कि पिज़्ज़ा से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इनका बिजनेस बहुत ज़बरदस्त चलता है। एंड पिज़्ज़ा की अगर आप लोग बात करते हो निवेश करने के लिए तो फिलहाल यही एक स्टॉक वैसे मार्केट में अवेलेबल है। एंड पिछले पाँच साल में देख लेना क्या रिटर्न्स कमा के दिए, 800% के रिटर्न। अगेन कह रहा हूँ पाँच साल के रिटर्न है दोस्तों, पाँच दिन के नहीं। सबको रिटर्न्स नजर आते हैं, 800% क्या मस्त रिटर्न है, पर पाँच पाँच साल होल्ड करना पड़ता है। एंड उसमें भी बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स रहेंगे, डाउन्स ज़्यादा रहते हैं, बट जब भागता है तो आपको पता ही है मार्केट किस तरीके से रिटर्न्स देता है। One of my favourite stock, बहुत ही सुंदर स्टॉक है। अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, कोई भी स्टॉक खरीद खरीदोगे तो काम खत्म नहीं होता, उसके बाद उसको होल्ड भी करना पड़ता है। सो अगर आपके पास ये है, हायर लेवल पे भी अगर खरीदा है तो कोई चिंता की बात नहीं, लंबा खेलो। मैं बार बार कह रहा हूँ, शॉर्ट टर्म में कितने सारे लोगों ने इसको 2000 में बेच दिया था, भाग नहीं रहा था बीच में, लिटरली बेच दिया था। ये देखो चार्ट पैटर्न देख सकते हो आप लोग, यहाँ पे एक साल से चल ही नहीं रहा था, 2000 के नीचे ही चल रहा था, बेच दिया। क्यों? क्योंकि भाग नहीं रहा। वहाँ से उसके, उसके बाद उसने 200-300% दे दिए रिटर्न्स। सो इसलिए कह रहा हूँ अच्छा स्टॉक को होल्ड करना भी सीखो। नेक्स्ट मोनोपोली प्लस डेट फ्री CDSL, बहुत ही सुंदर स्टॉक है ये, बहुत ही अच्छा है। देखिए CDSL आज पॉपुलर हुआ है, जब पहले मैंने आप लोगों को यहाँ पे इसके बारे में जिक्र किया था तब ये स्टॉक लगातार नीचे ही जा रहा था। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, ये देखिए कितना गिरा था, 27-30% लगभग डाउन था। अगर मैं एग्जैक्टली भी कैलकुलेट कर लूँ तो ये समवेयर अराउंड ऐसा ही कुछ डाउन था, 25-30% डाउन था। थोड़ा सा मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए दिख रहा है 27-28% की गिरावट थी। सो अगेन कह रहा हूँ भरोसा होना चाहिए, बेच दिया। सर क्या स्टॉक आपने कहा था बहुत अच्छा स्टॉक है, डिपॉजिटरी ऐसी कोई और है ही नहीं, क्या अच्छा बेनिफिट मिलेगा? तो मैंने बताया था कि होल्ड करना आना चाहिए, नहीं किया। अभी आज देख रहे हैं आज वो स्टॉक कहाँ से कहाँ चला गया, 500% के रिटर्न्स। सो आपके स्टडी के ऊपर आपका भरोसा भी होना चाहिए। हो सकता है कभी आप लोग गलत भी जाओगे, ऐसी कोई बात नहीं कि हर वक्त कोई 100% सही जाता है, बट स्टडी तो कीजिए। स्टडी नहीं करोगे तो आज कोई भी स्टॉक खरीद लो, 4 दिन वो नीचे आ गए तो आप बेचने ही वाले हो उसको। सो CDSL अच्छा स्टॉक है, आगे फ्यूचर में ग्रोथ ज़रूर है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल भी है। CDSL NSDL भी लिस्ट हो गया तो भी कोई इसको फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ेगा। सो अच्छा कंपनी है, डेट फ्री भी है, मोनोपोली भी है। नेक्स्ट बात करें रिलैक्स फुटवेयर, जूते चप्पल की अगर मैं बात करूँ, बहुत ही सुंदर कंपनी है, अच्छी कंपनी है। बाटा को भी इसने बीट किया है, बहुत ही अच्छा कंपनी है, अच्छा स्टॉक है। 5 साल की बात करें, देखो सब सबके सब लंबी अवधि में अच्छे रिटर्न्स दे चुके हैं दोस्तों, 500% एंड आगे भी देंगे। सो आप चाहो तो इसके बारे में विचार कर सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, ये भी कंपनी सेम लाइक IRCTC ही, पहले ज़्यादा कोई इसके बारे में जिक्र नहीं कर रहा था, जैसे ही तेज़ हो गया रिटेल इन्वेस्टर को इंटरेस्ट आना शुरू हो जाता है। अभी हायर लेवल से थोड़ा सा नीचे आ गया तो स्टॉक सडनली खराब हो गया, तो ऐसी कोई बात नहीं है। आज भी हमारे पास ये स्टॉक एक कमाल के रिटर्न है। अगर आप देखोगे तो ये देखिए तीन सौ, तीन सौ, चार, चार सौ परसेंट के रिटर्न है। अगेन कह रहा हूँ ये सारे लंबी अवधि के रिटर्न है, इमीडिएटली कुछ भी नहीं बनता है, राइट। सो ये चीज़ आप लोगों ने यहाँ पे समझनी है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ एम सी एक्स, ये भी बहुत ही सुंदर कंपनी है दोस्तों, मोनोपोली टाइप ही इसका भी बिजनेस है। कमोडिटी एक्सचेंज की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अच्छा बिजनेस है इनका भी। अगर आप इसका भी परफॉर्मेंस देखोगे अभी तक का कितना है, देखिए छब्बीस परसेंट है। अभी यहाँ पे ज़्यादा तेज़ी अभी तक आई नहीं है, क्या पता फ्यूचर में आ जाएगी। है हम लोग यहाँ पे इंतजार यहाँ पे कर रहे हैं, वो भी छब्बीस परसेंट अभी दिख रहा है, जबकि वो यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है। देखिए इसके पहले तो नीचे ही था, चलेगा। जैसे मैंने कहा ना कि हर वक्त हम लोग सही नहीं जाते, बट यहाँ पे भी पैसा लगा के रखा हुआ है, देख लेते हैं आगे कभी ना कभी तो तेज़ी आ ही जाएगी। उम्मीद तो है अच्छा कर सकता है कंपनी, तो बढ़िया ही परफॉर्मेंस देने वाला है। नेक्स्ट अगर बात करें तो Hindustan aeronautics limited, warning, warning मतलब स्टॉक खराब नहीं है पर सरकारी कंपनी है दोस्तों, तो ये मैं WARNING आपको देना चाहूँगा। कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगती सरकारी कंपनी, जिसमें मैं भी हूँ, बट कुछ कुछ कंपनियाँ वाकई में अच्छी है, ऐसा नहीं कि सबके सभी वाहियात है। सो एच एल देखा गया, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड, अगर हम लोग बात करें जो प्लेन्स रहते हैं, हेलीकॉप्टर्स रहते हैं, चॉपर्स रहते हैं, इससे रिलेटेड ये कंपनी काम करती है। सो नो डाउट अभी कल या परसों ही इनको डी आर डी ओ से भी कोई तो ऑर्डर यहाँ पे मिला था। सो जितने भी सरकार के कभी भी कोई ऐलान होते हैं बड़े बड़े डिफेंस के पैकेजेस की बातें, तो इस कंपनी को कोई ना कोई ज़रूर एक्सपोजर वहाँ पे मिल जाता है। सो एच एल भी आप लोग विचार कर सकते हो। मैं अगेन कह रहा हूँ, मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा एंड WARNING दे चुका हूँ आप लोगों को साफ शब्दों में कि सरकारी कंपनी है। सरकारी कंपनी का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज क्या है, I R C T C आप लोगों ने देख लिया, कुछ भी फैसले कभी भी ले सकते हैं वो लोग, तो इसके चलते एक रिस्क ज़रूर यहाँ पे रहती है, पर स्टॉक खराब नहीं है। नेक्स्ट अगर बात करें तो एवेन्यू सुपरमार्ट, डी मार्ट, अभी रिटेल के बिजनेस तो हर कोई करता है, तो मोनोपोली क्या है? तो दोस्तों मोनोपोली है दोस्तों स्टॉक की मोनोपोली है, मतलब रिटेल में इसके आसपास कोई है भी नहीं, जो ट्रेंड है इसके नीचे जो आता है वो कोसों दूर है ये स्टॉक। तो ये कंपनी एक ऐसी कंपनी है कि निफ्टी फिफ्टी में जो स्टॉक है उससे भी भारी है, बट सिर्फ अभी तक एफ एन ओ में एंट्री इसको मिली नहीं। जिस दिन इसका ऐलान हो जाएगा ये स्टॉक तो एफ एन ओ में बाय डिफॉल्ट मतलब आने के बाद निफ्टी फिफ्टी में वैसे मतलब आने के लिए पूरे सक्षम है। सो आज नहीं तो कल ये उसमें भी आ जाएगा, तो बाय डिफॉल्ट उसको फ़ायदा ही होने वाला है। सो ये भी एक कमाल की कंपनी है, सारे डेट फ्री है जितने भी स्टॉक है सब, एक रुपये का कर्जा नहीं किसी के ऊपर, बहुत ही शानदार। मैं लॉन्ग टर्म बोरिंग की बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट अगर बात करें तो केमिकल की एक और दिग्गज company Pidilite, highly stable company, बहुत अच्छी कंपनी है, धीमे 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 चलती है। इसका chart pattern one of my favourite chart pattern, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत चार्ट पैटर्न वाली कंपनी है। सो मोनोपोली भी है, डेट फ्री भी है। मोनोपोली मतलब क्या, फेविकॉल, फेविकॉल से रिलेटेड ऑल्टरनेटिव है ही क्या, फेविक्विक, फेविस्टिक, वो तो इन्हीं के प्रोडक्ट्स है। सो बहुत ही अच्छा खासा बिजनेस इनका चलता रहता है, अभी तक टक्कर देने वाला उस लेवल का नहीं है, है छोटे मोटे है, राइट। जैसे मैं कहता हूँ कि पिडिलाइट की बात करें, इतनी बड़ी कंपनी, बाकी कंपनी तो इतने छोटे छोटे कंपनीज है, ninety, ninety plus, ninety five percent plus business इन्हीं के पास जाता है, बचा हुआ दस परसेंट इन लोगों में बढ़ जाता है। तो ये एक बहुत अच्छा मोनोपोली है। F L India online platform आप लोगों ने देखा होगा, जो एडवर्टीजमेंट देखते हो आप लोग जो इसके ऊपर आते हैं, यस, उसमें से भी ये कंपनी का अच्छा खासा योगदान रहता है। सो अच्छा कंपनी डेट फ्री है, थोड़ा सा रिस्की है क्योंकि अभी अभी मार्केट में आया, नो डाउट हम लोग एक बार बोनस स्प्लिट वो एंजॉय कर लिया, कॉर्पोरेट एक्शन आगे भी अच्छा कर सकती है कंपनी। सो ये थोड़ा रिस्की है, मैं इतना ही कहना चाहूँ। रिस्की मतलब जस्ट अभी अभी वाली कंपनी है, अभी अभी मतलब ये देखो मैक्सिमम कितना रिटर्न है, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ रिटर्न, बट देखिए दो हज़ार उन्नीस मतलब दो तीन साल ही पकड़ लेना तो रिस्क, रिस्क तो ज़रूर रहेगी। दो तीन साल में हम लोगों को इतना कुछ पता नहीं चलता है, बट अभी तक तो अच्छे रिटर्न्स बन चुके हैं। I R C T C, yes sir, I R C T C, अरे ऑब्वियसली यार नीचे आ गया मतलब क्या स्टॉक थोड़ी ना ख़राब होता है। आज भी हम लोग इसमें बहुत ही गजब के प्रॉफिट में हैं, बहुत ही गजब के। सिर्फ देखिए जो लोग भागते हुए ट्रेंड पकड़ना चाहते हैं वो तो फंसेंगे ही फंसेंगे। सिर्फ भाग रहा है स्टॉक इसीलिए खरीद लिया, वो आज I R C T C में जा रहे हैं, कल आई एक्स में जाएंगे, कल किसी और स्टॉक में जाएंगे। स्टॉक अच्छा है, कोई ख़राब नहीं होने वाला है। दो हज़ार पच्चीस तीस तक की बात करें, रेलवेज कोई रुकने वाले नहीं है। एक कॉमन पर्सन के लिए ट्रैवल का सबसे बेस्ट सोर्स होता है रेलवे, और मुझे नहीं लगता कि इंडियन रेलवे कहीं जाने वाली कोई कंपटीशन भी नहीं है यहाँ पे। हाँ, एक रिस्क तो ज़रूर रहेगा, नोट कर लेना कि सरकार, सरकार के डिसीजंस ये एक ऐसी बात है कि जो इस कंपनी को मतलब अभी बीच में हम लोगों ने देख लिया, जो कन्वीनियंस फ़ी की बात करें, फिफ्टी फिफ्टी की बात हो रही थी, तो ऐसे कुछ पॉइंट्स है जो कि इसको थोड़ा सा दुख दर्द दे सकते हैं, वरना देखा गया तो ये कंपनी फर्स्ट क्लास कंपनी है। एंड अभी तक के रिटर्न्स भी अगर आप देखोगे चार सौ तैंतीस परसेंट के रिटर्न्स है, तो ये भी कोई ओवर द नाइट रिटर्न्स नहीं बने, इसके लिए भी सालों साल होल्ड करना पड़ता है। सो अच्छी कंपनी डेट फ्री है प्लस मोनोपोली भी है। नेक्स्ट, तो ये कोई डेट फ्री नहीं है। टी सी एस की बात करें, इन्फोसिस की बात करें, डेट फ्री नहीं, इनके जैसे तो आईटी वाले कितने कंपनी, एच सी एल टेक है, टेक महिंद्रा है, एल एन टी इन्फोटेक है, एल टी टी एस है, एम्फेसिस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, उसी के साथ साथ, अ, इन्फो एज की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, कितने सारे कंपनीज है, हैप्पीएस्ट माइंड भी है, के पी I T take है। सो यहाँ पे क्या खास है, देखिए ये दोनों है डेट फ्री कंपनीज। एंड सबसे खास बात क्या पता है दोस्तों, मैक्सिमम आईटी के जो बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स रहते हैं ना, वो इनके पास हम लोग को डाइवर्ट होते हुए देखने को मिलते हैं। सो अगर आप चाहो तो इनके बारे में भी विचार यहाँ पे कर सकते हो। इतने कोई बड़े लेवल की मोनोपोली है नहीं इनकी, बट फिर भी देखा गया तो अच्छा खासा बिजनेस इनका चलता रहता है, तो आप ज़रूर इनके बारे में विचार कर सकते हो। नेक्स्ट कंपनी है हाईली रिस्की कंपनी है। बहुत सारे लोग खुश होते हैं सर यहाँ पे रिटर्न्स बहुत अच्छे मिल रहे हैं, तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है, ये बहुत वॉलेटाइल स्टॉक है, कब दस हज़ार पे जाएगा, कब दस से वापस चार हज़ार आएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं, बट है अच्छा स्टॉक। एच एल ई ग्लासकोट खास करके ये कंपनी पॉपुलर इसलिए हुई है क्योंकि एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक जे एम एम फॉडलर, आप लोगों को पता है, बहुत ही अच्छी कंपनी है, बट वहाँ पे जो एक इन्वेस्टिगेशन जो चल रही है इसके चलते वो कंपनी अटकी हुई है। एंड ये उसी का सेकंड नंबर पे आने वाला कॉम्पिटिटर है। H L E Glascoat J M M Pfaudler को बीट नहीं कर सकता, जे एम एम फॉडलर का लेवल ही अलग है, बट उसके सेकंड लेवल पे ना इन्वेस्टमेंट करने के लिए ग्लास लिंक इक्विपमेंट में अभी लोग एच एल ई ग्लासकोट को यहाँ पे चेक कर रहे हैं। जे एम एम फॉडलर तो जब तक इन्वेस्टिगेशन है तब तक तो वो परेशानी रहने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। So H L E Glascoat debt free company अच्छा यहाँ पे, बट सबसे ज़्यादा अभी जितने भी मैंने जो स्टॉक्स बताए ना उसमें सबसे ज़्यादा रिस्की ये स्टॉक है। रिस्की मतलब आज कितना है, पाँच हज़ार आठ सौ, कुछ समय पहले देखिए कहाँ तक गया था।
सात हज़ार पाँच सौ पचास, देख लेना कितना नीचे फटक आ गया। सो इसका अर्थ ये नहीं कि वो स्टॉक खराब है करके। आप देखोगे यहाँ पे एक महीने में तो आपको नीचे ही नजर आएगा। छः महीने के रिटर्न्स देखो इसके सिक्सटी फाइव परसेंट के रिटर्न्स है एंड एक साल के रिटर्न देखो दो सौ दो सौ परसेंट के रिटर्न्स है। तो रिस्क तो है यहाँ पे, बट अच्छे रिटर्न्स भी दे सकता है। सो दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स थे, और भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं, बट मुझे ऐसा लगा कि ये दस बारह स्टॉक्स आपको अच्छे खासे मतलब स्टेबिलिटी यहाँ पे दे सकते हैं। तो आप ज़रूर इनके बारे में क्या कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो, विचार कर सकते हो। इनको ब्लाइंडली कॉपी मत कर लेना, मैं अलग-अलग आपकी रिक्वायरमेंट रहती है उसके हिसाब से PORTFOLIO बनाते रहता हूँ। सो वीडियो के शुरुआत में जैसे मैंने आपको कहा था कि अगर आपको एक रिस्की PORTFOLIO चाहिए, रिस्की मतलब समझ रहे हो, दो सौ तीन सौ परसेंट बन सकते हैं, पैसा तीन से चार गुना हो सकता है, बट डूबा तो पचास परसेंट, तीस चालीस परसेंट भी नीचे जा सकते हैं। डूबेगा तो नहीं, बट तीस चालीस परसेंट करेक्शन, बड़े बड़े करेक्शन आ सकते हैं। उसके ऊपर भी ऐसे PORTFOLIO की वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में येस बना के बोल देना, मैं आप लोगों के लिए वीडियो कल या फिर परसों कभी ना कभी मैं ज़रूर बता दूंगा आप लोगों को। तो आप लोग चाहो तो उनको स्टडी वहाँ पे कर सकते हो। रिस्की मतलब ख़राब स्टॉक नहीं रहते, बट थोड़ा डेंजरस रहेंगे। पाँच सौ से कभी दो सौ आ जाएगा, दो सौ से कभी हज़ार चले जाए, ऐसे स्टॉक रहेंगे। सो, फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।